नमस्कार फ्रेंज आपका स्वागत है मेरे शाही फोर्डने कीचन में आज हम बनाएंगे क्रिस्पी दोसा होटेल के जैसा दोसा घर में कैसे बनाते हैं ये हम आज देखते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्रेब कीजिए ये रेसिपी को शुरुआत करते हैं एक बरतन में मैंने लिया है चोटा गलास है चोटा गलास से तीन गलास मैं चावल ले रही हूँ चावल को दो बार हमें धो लेना है इसमें डाली है पानी ये मैंने डाला इसमें एक गलास पोहा पाउन से एक गलास पोहा डालना है जो हम पोहा नाश्टे में खाते हो ये है एक गलास मैंने लिया है उरत दाल ये है पाउन गलास चने की दाल ये है दाना मेती आदा चमचा दाना मेती डाला है इस सब को हमको भिगो के रखना है 7-8 गंटा के लिए 7-8 गंटे के बाद इसको पीश लेना है ये मिक्सर में मैंने थोड़े से चावल लिए भिगोए वे जो हमने भिगोए था वही पानी मैं इसमें डाल रहे हूँ बहुत थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि चावल का पानी छुड़ता है तो चावल जब हम पीशते हैं तो बहुत थोड़ा सा पानी डाली है एकदम फाइन पीशना है एकदम महीन पीशना है इसे दरदरा बिल्कुल नहीं रखना है ये देखें, ये मैंने चावल पीस लिया है अब हम दाल पीस लेते हैं दाल भी उसी तरह से थोड़ा साथ मैंने दाल लिया दाल का ही पानी जो हमने भीगोया था वही पानी मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी डाल के इसे भी पीस लेती हूं इसे भी एकदम बारिक पीसना है एकदम महिन पीसना है इस तरह से मैं सारी दाल पीस लेती हो इसको हम पीस के mix करके इसे ढखके रखना है हम हमें 7-8 गुंटे के लिए है जब हम दाल और चावल पीसी मिक्स करते हैं तो एकाद मिनिट इसको अच्छी तरसे मिक्स कर लेना है अच्छी तरसे इसको घोटना है यह देखे इस तरसी हो गया बहुत जादा पतला या बहुत जादा गाडा नहीं करना है इडली का बैटर थोड़ा गाडा होता है दोसे का बैटर थोड़ा पतला होता ह इसको ढखके रख दिजे, 7-8 घंटे के लिए, ये मैंने निकाला है, कम से कम 9 घंटे हो गए होंगे, मैंने रात को पीस के लिखा था, और सुभी नाश्टे में मैं दोसा बना रही हूँ, जब हम दोसा बनाएंगे, उसके पहले भी हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, और जब हमें दोसा बनाना है, तो बैटर हमें थोड़ा सा अलग सा लेना है, अलग बरतन में, और इसमें नमक डालना है, रात में हमें नमक नहीं डालना है, उसमें जब हम बनाते हैं दोसा, उसी टाइम इसमें नमक डालना है, और जब भी आप दोसा बनाएंगे, तवा गरम होने के बाद दो चमच मैंने इसमें बैटर डाल दिया है मीडियम गैस में हमें पहले तवा गरम करना है और तवा गरम होने के बाद ही दोसा डालना है हलके हथ से इसको चमच को एक ही साइड से हमें घुमाना है एकी तरह से और इसमें डालिए गी या तेल आपको जो भी पसंद है फ्रेंड्स ओ डाल देना तेल या गी पर गी ज्यादा टेस्ट करता है थोड़ा देर होने के बाद इसको हलका सा पलट दीजे कई लोग इसे पलटते नहीं है पर दोनों साइड सी ये पकना चाहिए पलटना जरूरी होता है पलटने से ये अच्छा क्रिस्पी हो जाएगा ये देखे कितना सुंदर कलर आया है बिल्कुल होटेल के जैसा जो मैंने आपको मेजरमेंट इसका बताया है भिगोने का या चावल और दाल का उसी तरह से आप कर दीजे एक दोसा होने के बाद का पानी छिड़क के अच्छी तरह से तवे को पोच के ही दुसरा दोसा हमें इसके उपर डालना है ये में दुसरा दोसा भी आपको दिखाती हूं दोसा का बैटर डालने के टाइम में थोड़ा सा गैस का आंच कम कर दीजे अब दोसा डालेंगे उस पर बिल्कुल तेल या गी नहीं डालिये पहले जब हम दोसा का बैटर डालेंगे उसके उपर ही हमें तेल या गी डालना है आपको जो भी पसंद है वो आप डाल सकते हो इसको वापस मैं पलड देती हूं इसी तरह से मैं सारे दोसे बना लेती हूं देखी कितना सुंदर कलर आया है इसको है चट्नी एक बार चट्नी की सामगरी देख लीजे एक पैन रखे पैन में डालिये थोड़ा सा तेल तेल डालने के बाद इसमें डाली एक चमच चना दाल एक चमचूरत दाल दोनों को मिला के भुनना है हलका सा भुनने के बाद हम दूसरी सामगरी इसमें डाल देते हैं कलर चेंज होने तक मत भुनिये नई तो चट्नी थोड़े सी काली होती है ये मैंने डाला लसन अगर आप लसन नहीं खाते हो तो लसन मत डालना लसन की जग़ het हलका सा अद्रक हरी मिर्च डाल दी मैंने और ताजा नारियल की टुकड़े डाल दिये है ये मैंने आधा नारियल लिया है ताजा नारियल छोटा सा नारियल था हलके हलके भून के ग्यास बंद करना है इसको थंडा होने के बाद इसे मिक्सी में पीस लेते हैं अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी इमली, इमली की जगह आप लेमन जूस भी डाल सकते हैं, निम्बू निचड़के भी डाल सकते हो, मैंने डाला हरा धनिया, नमक और थोड़ी सी शकर, थोड़ा सा पानी डालके इसको मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ, ये देखे रेडी हो अब इसे हम तड़का देते हैं, एक पैन रखें, पैन में डाले थोड़ा सा तेल, तेल गरम होने के बाद डाले जीरा राई, थोड़ा सा करी लिउज, और हिंड, टैस आफ करके ये तड़का जो हमने तयार किया है, ये चटनी के उपर डाल दीजे, ये हमारे तयार हो गई दोसा और चटनी इस तरह से बना कर जरूर देखे, आपको बहुत पसंद आएगी, मेरी रेसीपी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद